नमस्कार भैया बहनों, कक्षा सप्तमी, विषय विज्ञान, पहला चैप्टर पादपों में पोषण, न्यूट्रिशन इन प्लांट्स। पादपों में पोषण किस प्रकार होता है इसकी जानकारी हम आज प्राप्त करेंगे। उससे पहले पोषक तत्व क्या है इसके बारे में हम जानेंगे। पोषक तत्व हमारे शरीर के लिए अति आवश्यक पदार्थ है। पोषक तत्व से हमें ऊर्जा मिलती है, हमारी शारीरिक संरचना, वृद्धि एवं क्षतिग्रस्त भागों के रख रखाव के लिए हमें समर्थ बनाती है। ये पोषक तत्व हमें कहाँ कहाँ से मिलते हैं, ये कौन रूपों, किस रूपों में हम इन्हें प्राप्त करते हैं, तो इन्हें हम carbohydrate, vitamin, mineral, protein, lipid, इन रूपों में हम इन्हें प्राप्त करते हैं, जो हमारे शरीर के विभिन्न जैव प्रक्रम के लिए भी हमें आवश्यक ऊर्जा प्रदान करते हैं। अब न्यूट्रिशन के कितने प्रकार हैं इसके बारे में जानेंगे। न्यूट्रिशन दो प्रकार के पाए जाते हैं, पोषण दो प्रकार के पाए जाते हैं, स्वपोषी और विषमपोषी। स्वपोषी उन्हें कहते हैं जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, वह स्वपोषी कहलाते हैं, जैसे पादप। विषमपोषी जो अपना भोजन स्वयं न बनाकर दूसरों पर आश्रित या निर्भर रहते हैं, उन्हें विषमपोषी कहते हैं, जैसे मानव या अन्य जंतु। अब पोषण के बारे में हमने तो देख लिया, ले आगे जानकारी प्राप्त करने के पहले हम कोशिका के बारे में जानेंगे। क्या जिस तरह से बड़ी-बड़ी इमारतें या बिल्डिंग छोटी-छोटी ईंटों से बनाई जाती है, उसी तरह हमारा शरीर भी छोटी-छोटी कोशिकाओं से बनता है। कोशिका के अंदर जो बड़ा सा भाग दिखाई दे रहा है उसे केंद्रक कहते हैं, और जो अर्ध तरल पदार्थ पाया जाता है उसे साइटोप्लाज्म या कोशिका द्रव कहते हैं। उसके बाहर वाली जो पतली झिल्ली पाई जाती है, दिखाई दे रही है, इसे कोशिका झिल्ली कहते हैं। जिस तरह से हमारे शरीर में कोशिका पाई जाती है, उसी तरह पादपों में भी कोशिका पाई जाती है। और पादपों में कोशिका पाई जाती है उसमें एक क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, जिस उसी वजह से पादप अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। अब प्रकाश संश्लेषण क्या है? प्रकाश संश्लेषण प्रकाश संश्लेषण वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड और पानी और सूर्य की ऊर्जा लेकर ग्लू आपस में पारस्परिक अभिक्रिया करके ग्लूकोज, शुगर या फिर जिसे हम कार्बोहाइड्रेट्स कहते हैं वह बनाते हैं और ऑक्सीजन गैस मुक्त करते हैं। जिस तरह से कार्बोहाइड्रेट्स हमारे लिए अत्यंत महत्वपूर्ण भोजन घटक है, उसी प्रकार पादपों में पानी, कार्बन डाइऑक्साइड और सूर्य का प्रकाश अति आवश्यक है। पत्तियों में हरा वर्णक पाया जाता है जिस पे छोटे छोटे रंध्र पाए जाते हैं छोटे छोटे छिद्र पाए जाते हैं, उन्हें रंध्र कहते हैं। और इन्हीं रंध्रों के द्वारा गैसों का विनिमय यानी जो वायुमंडल में गैस है, उन गैसों का विनिमय यानी विनिमय होता है, यानी गैसों का आदान प्रदान होता है। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड को लिया जाता है और ऑक्सीजन गैस को छोड़ा जाता है, जो ऑक्सीजन गैस हम श्वसन के रूप में कार में लेते हैं। जैसे इसमें दिया है कि भाई ये सूर्य का प्रकाश है और पत्तियों के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड गैस ग्रहण की जा रही है और ऑक्सीजन छोड़ी जा रही है, जो हरा वर्णक पाया जाता क्लोरोफिल और जड़ के द्वारा पानी और मिनरल्स जो तने तक ऊपर तक पत्तियों तक तो कैसे पहुँचते हैं, तो ये जाइलम के द्वारा पानी को और मिनरल्स को पत्तियों तक पहुंचाते हैं। ये एक मार्गीय है। ये सिर्फ जाइलम का कार्य है कि पानी को और मिनरल्स यानी जो खनिज लवण है उनको पत्तियों तक पहुंचाना, जिस तरह से कभी और पत्तियों में भोजन संग्रहित करना। जिस तरह से हमारे घरों में जब समय खाना ज़्यादा बन जाता तो हम फ्रिज में स्टोर करते हैं, उसी प्रकार पत्तियाँ अपना भोजन फ्रूट्स के रूप में या फल के रूप में या फिर तने के रूप में संग्रहित करके रखती है। और जब भोजन ज़्यादा हो जाता है तो फ्लोएम के द्वारा यह वापस नीचे जड़ों में जाता है। जब ज़रूरत होती है वापस पुनः पत्तियों में लाया जाता है या फलों में लाया जाता है, तो ये द्विमार्गीय है। इस तरह से प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। अब हम किताब के द्वारा जानेंगे कि पोषक तत्व क्या है, पोषक क्या है। पोषक है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन और खनिज लवण, ये हमारे भोजन के घटक हैं। भोजन के ये घटक ही हमारे शरीर के लिए अति आवश्यक है तथा इन्हें पोषक कहते हैं। अब पादपों में अब पोषण की दो विधि। अब पोषण क्या है? पोषक पदार्थ सजीवों की शारीरिक संरचना, वृद्धि तथा शारीरिक भागों के रख रखाव के लिए समर्थ बनाते हैं तथा विभिन्न जैव प्रक्रम के लिए अति आवश्यक ऊर्जा भी प्रदान करते हैं। जैसे जैव प्रक्रम क्या है? हमारे शरीर के श्वसन क्रिया, प्रजनन क्रिया, उत्सर्जन क्रिया, परिसंचरण क्रिया, ये सारे क्या है? जैव प्रक्रम है। इनके लिए ऊर्जा प्रदान करते हैं और सजीवों द्वारा भोजन ग्रहण करने एवं इसके उपयोग की विधि को पोषण कहते हैं।
पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करते हैं या स्वयं बनाते हैं, वह स्वपोषण कहलाते हैं और ऐसे पादपों को स्वपोषी पादप भी कहते हैं। और विषम पोषी हमने देखा था क्या, जो अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं, दूसरों पे आश्रित रहते हैं, उन्हें विषम पोषी कहते हैं। अब इस पाठ में छोटे छोटे प्रश्नों के द्वारा हम जानेंगे बुझो और पहेली के द्वारा। क्या बुझो इस पाठ में जानना चाहता है कि पादप अपना भोजन किस प्रकार बनाते हैं। जिस प्रकार हमारे घरों में हमारी माता जी भोजन बनाती है, उसी तरह पादपों में भोजन किस प्रकार बनाया जाता है, तो पादपों में भोजन प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा बनाया जाता है। पहेली यह जानना चाहती है कि पादपों की तरह हमारा शरीर भी कार्बन डाइऑक्साइड, जल एवं खनिज से अपना भोजन स्वयं क्यों नहीं बना सकता? क्योंकि हमारे शरीर में क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता, हमारे कोशिका में क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता, इसीलिए हम स्वयं अपना भोजन नहीं बनाते। अब जब जैसे मैंने बताया था क्या पत्तियों में छोटे छोटे छिद्र पाए जाते हैं, उन्हें रंध्र कहते हैं। ये छोटे छोटे पत्तियों का आंतरिक भाग है कि किस तरह से छिद्र के द्वारा गैसों का विनिमय होता है, किस तरह से पानी एवं खनिज वाहिकाओं के द्वारा या जाइलम के द्वारा पत्तियों तक पहुंचाए जाते हैं। यह जड़ तना शाखाओं तक एवं पत्तियों तक फैल जाती है। पत्तियों में एक हरा वर्णक पाया जाता है जिसे हम क्लोरोफिल कहते हैं। क्लोरोफिल सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा का संग्रहण करने में पत्ती की सहायता करता है और इस ऊर्जा का उपयोग कार्बन डाइऑक्साइड, जल एवं से खाद्य संश्लेषण में होता है और इस क्रिया को प्रकाश संश्लेषण के क्रिया कहते हैं। जैसे ये रासायनिक अभिक्रिया दी हुई है, कार्बन डाइऑक्साइड प्लस जल, इसमें हमें क्या क्या मिला? सूर्य का प्रकाश और क्लोरोफिल, ये आपस में अभिक्रिया करके क्या बनाते हैं? कार्बोहाइड्रेट और ऑक्सीजन, ऑक्सीजन गैस जो वायुमंडल में निर्मुक्त हो जाती है। अब यहाँ पे सभी दिया हुआ है क्या, सभी जीवों के लिए सूर्य ऊर्जा का परम स्रोत है। तो सूर्य जीवों के लिए ऊर्जा का स्रोत कैसे? क्योंकि सूर्य की ऊर्जा से ही पादप अपना भोजन बनाते हैं और उस इसके लिए इसे सूर्य का परम स्रोत कहते हैं। जिस तरह से कभी-कभी जिस दिन सूर्य नहीं निकलता तो हम भी मायूसी महसूस करते हैं, लेकिन जैसे सूर्य का ऊर्जा हमें मिलती है तो हम तरोताज़ा हो जाते हैं और इन पादपों से हमें भोजन मिलता है, जैसे तरह तरह के फल, तरह तरह के अनाज, तरह तरह की सब्जियां और जिन्हें हम भोजन के रूप में प्राप्त करते हैं और एनर्जी हमें मिलती है। अब पादपों में कार्बोहाइड्रेट के अतिरिक्त प्रकार कौन से हैं? इससे पहले हम देखेंगे क्या बूझो ने देखा कि कुछ पादपों की पत्तियाँ गहरी लाल, बैंगनी अथवा भूरे रंग की होती है। वह यह जानना चाहता है क्या इन पत्तियों में भी प्रकाश संश्लेषण होता है या नहीं। तो इन पत्तियों में भी प्रकाश संश्लेषण होता है, लेकिन कम मात्रा में होता है क्योंकि इनमें क्लोरोप्लास्ट कम पाई जाती है। इनमें तने के रूप में, तने में इनमें प्रकाश संश्लेषण होता है, जैसे वायुमंडलीय, जैसे जिस तरह से मरुस्थलीय यानी रेगिस्तान भागों में पौधे हैं वह पत्ते रहित होते हैं, उनमें कांटे के रूप में जो पाए जाते हैं, तना पाया जाता है, उनमें प्रकाश संश्लेषण होता है। यदि हमें देखना हो, प्रयोग करना हो तो एक ही प्रकार के दो गमले लेके हम दो दो गमले लेंगे, एक को सूर्य की रोशनी में रखेंगे और एक को अंधेरे में रखेंगे। सूर्य की रोशनी में तीन चार दिनों तक दोनों गमलों को रखेंगे। उसके बाद हम सूर्य के गमले सामने रखे हुए गमले में जो पौधा रखा उसकी पत्ती लेंगे और एक अंधेरे में रखे हुए पौधे की पत्ती लेंगे। दोनों पर हम आयोडीन का सॉल्यूशन डालेंगे तो हम क्या देखेंगे, क्या जो सूर्य की उपस्थिति में पौधा रखा है उसका रंग नीला हो जाता है और जो अंधेरे में रखा हुआ गमला है उसकी पत्ती का रंग में बिल्कुल भी बदलाव नहीं आता। इस तरह से हम जानते हैं क्या प्रकाश संश्लेषण सूर्य की उपस्थिति में ही होता है। उसके बाद हम कुछ काई आप जानते होंगे, जैसे अभी बरसात के दिनों में फिसलनदार काई पाई जाती है घरों के बाहर जहाँ पानी जमा इकट्ठा होता है उन्हें शैवाल कहते हैं। तो ये शैवाल भी अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण करते हैं और इनमें भी क्लोरोफिल पाया जाता है, इसलिए ये हरे रंग के दिखाई देते हैं। अब पादपों में कार्बोहाइड्रेट के अतिरिक्त अन्य पदार्थों का संश्लेषण कैसे होता है? कार्बोहाइड्रेट में कार्बन, हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन पाया जाता है। इसका उपयोग खाद्य के अन्य घटकों के संश्लेषण में होते हैं, पर प्रोटीन नाइट्रोजन पदार्थ है। प्रोटीन में क्या क्या है? कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन के अतिरिक्त नाइट्रोजन भी होता है। अब वायु में नाइट्रोजन की मात्रा ज़्यादा है, लेकिन वह पादपों में किस प्रकार वह पादपों में किस प्रकार पाई जाती है? क्योंकि पादप इसका गैस के रूप में अवशोषण तो नहीं कर सकते तो मिट्टी में कुछ ऐसे जीवाणु होते हैं जो गैस को नाइट्रोजन में, नाइट्रोजन के उपयोगी यौगिकों में परिवर्तित कर देते हैं और मिट्टी को निर्मित करते हैं और यही विलय पदार्थ पादपों द्वारा जल के साथ अवशोषित कर लिए जाते हैं, जिससे नाइट्रोजन पदार्थों की प्रचुरता होती है और इस तरह से प्रोटीन में भी संश्लेषण यानी नाइट्रोजन के द्वारा किया जाता है। अब पादपों में पोषण की अन्य विधियाँ। पादपों में पोषण की अन्य विधियाँ हैं, जैसे विषम पोषी है हेटरोट्रॉफ हमने देखा था कि जो भोजन के लिए दूसरों पे आश्रित रहते हैं, उन्हें विषम पोषी कहते हैं। जिस तरह से आपने अमर बेल का उदाहरण देखा है, क्या यहाँ दूसरे बेल पे आश्रित रहती है, इसमें हरा वर्णक पाया नहीं जाता है, ये अपना भोजन स्वयं नहीं बना पाती और ये दूसरों पे आश्रित रहती है, इसीलिए इसे परजीवी कहते हैं। और जिस बेल पे ये, जिस पौधे पे ये पाई जाती है, उससे ये अपना पोषण करती है, उसे परपोषी कहते हैं। जैसे मच्छर हमें काटता है तो यह परजीवी हो गया, लेकिन हमसे पोषण लेता है तो हम उसके लिए परपोषी हो गए। तो आज हमने पढ़ा पादपों में पोषण में आज हमने पढ़ा कि न्यूट्रिएंट्स क्या है। न्यूट्रिएंट्स हमारे शरीर के लिए अति आवश्यक पदार्थ है। यह हमें कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, मिनरल, प्रोटीन और लिपिड के रूप में मिलते हैं। पोषण के दो प्रकार पाए गए, स्वपोषी और विषमपोषी। स्वपोषी जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं और विषमपोषी जो अपना भोजन स्वयं न बना करके दूसरों पे आश्रित रहते हैं। बाद में हमने प्रकाश संश्लेषण जाना कि प्रकाश संश्लेषण किस तरह से होता है। क्या सूर्य की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और जल और क्लोरोफिल के द्वारा प्रकाश संश्लेषण किया जाता है। पोषक तत्व क्या, पोषक क्या है, किन्हें कहते हैं, यह हमने जाना कि अभी भोजन के वे घटक अवयव जिन्हें पोषक कहते हैं। और पोषण किन्हें कहते हैं कि पोषक पदार्थ सजीवों की शारीरिक संरचना, वृद्धि तथा क्षतिग्रस्त भागों के रख रखाव के लिए समर्थ बनाते हैं, उन्हें पोषण कहते हैं। पोषण के दो प्रकार, स्वपोषी और विषमपोषी। तो आज का गृह कार्य है क्या स्वपोषी किसे कहते हैं, भोजन के घटकों के नाम लिखिए, प्रकाश संश्लेषण का समीकरण लिखिए।